नमस्कार विहारी नीज में आपका स्वागत है और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे एक प्रकार की सबजी जिसका नाम चिचिंडा है उसके बारे में जो लोग चिचिंडा खाने से भागते हैं वो एक बार इस वीडियो को पूरा जरूर देखें क्योंकि इसके इतने अच्छे फायदे हैं कि कोई इसे खाने से खुद को रोक नहीं पाएगा यह ऐसी सबजी है जो ना सिर्फ स्वाद में अच्छी होती है बलकि सेहत के लिए भी फायदे मन मानी जाती है इसके सेवन से ना सिर्फ कई बिमारियों को दूर रखा जा सकता है बलकि यह कई बिमा गतिविधी पाय जाती है इसके नियमित सेवन से ब्लड्म ग्लुकोज के अस्तर में कमी हो सकती है ऐसे में कहां जा सकता है कि इसके फायदे डायिती तरह दिलाने में भी हो सकते हैं खिंड़ा सबजी बukhard में भी काम आ सकता है इसको बुकhard की इलाज में युद्वा के रुप में उप्योग किया जा सकता इसके अलवा यहया की इस्थिती में भी मददकार होता है चिछीनडा सब्जी का райव स्वास्त पर प्रभाव पर सकता है इसमें कुकुर बिटासीन, B, कुकुर बिटासीन, E, करिट्टो नॉयड और एसकॉर्बिक एसिड होता है जो एंटी ऑक्सिडेंट गतिवीधी की तरह काम कर सकता है एंटी ऑक्सिडेंट फ्री रेडिकल्स द्वारा की एक ऑक्सिडेटीव चैन खाटव कौईर को बहतर करना भी शामिल है इसमें सॉल्यूबल और इनसॉल्यूबल डाइट्री फाईवर पाया जाते है जो खात्पधारकों पचाते हैं इससे पाच़एं जो स्वस्त रहता और पाचिन के लिए आसानी से होती है अगर किसी को पीलिया की समस्या है तो उनके लिए चिचिंडा का उपयोग अच्छा साबित हो सकता है इसके औस धी गुन के कारण पीलिया के उप्चार में सहायता मिलती है कब्ज की समस्या से निजात दिलाने में भी चिचिंडा सहायक हो सकता है, कब्ज की इस्थिती में पेट ठीक तरह से साफ नहीं हो पाता है, वहीं चिचिंडा में परग्याटिव गति बिधी पाए जाती है, जो एक तरह का लेक्सेटिव प्रभावर होता है, यह कब्ज की इस्थिती में पेट को साफ करने में मदद करता आज कल डेंद्रोफ यानी रूसी की समस्या आम हो गई है अगर कोई भी रूसी से परिशान है तो चिचिंडा के फायदे इस समस्या से निर्जात दिलाने में सहायक हो सकता है बालों की समस्या से निर्जात दिलाने वाले हर्बल टॉनिक में चिचिंडा के पत्तों का वीडियो में बस इतना ही फिर में लेंगे नई वीडियो में नई जानकारी के साथ और माश्रा करते हैं कि चिचिंडा से संबंधित हमारा या वीडियो आपको अच्छा लगा होगा अगर आप किसी विशेपर हमसे कुछ और पूछना चाहते तो मैं आपके सवालों के कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं धन्यवाद